नमस्कार मार्केट संबाद में आपका स्वागत है खुबसूरत हर्याली भरा यह इलाका उतर प्रदेश के जहासी का है और जहासी का यह रेलवे स्टिसन से जो नगरा की तरफ रास्ता जाता है आर्पी अप्थाने की बगल से वहां का यह रास्ता है और यह सीधा रास्ता जो आप देख रहे हैं यह नगरा और पुलिया नंबर नो की तरफ चाता है हम आपको इस रास्ते से पुलिया नंबर नो नगरा तो नहीं ले चलेंगे लेकिन आपको डीजल सेड की वह ले जाने वाले रास्तिक वह ले चलेंगे और यहाँ पर दिखाएंगे यह दिख सकते हैं आप लिखा हुआ है इसमें रेलवे चिकत साला की वो जाने वाला रास्ता और यहीं पर आपको सामने नजर आएगा सीनियर रेलवे इंस्टिटूट यहाँ दिख सकते हैं बच्चे साम के समय प्रैक्टिस करते हैं नजर आजाएंगे जो तैयारी गरते हैं विबिन प्रत्जुकताओं के लिए और यह है वो जानसी का सीनियर रेलवे इंस्टिटूट जहां हर सुबह साम सैकुणों बच्चे आपने प्रैक्टिस के लिए आते हैं और यह बहुत खुबसूरत स्थान है तो चलिए हम आपको जहांसी का जो सीनियर रेलवे इंस्टिटूट है उसका एक खुबसूरत नजारा दिखाते हैं और यहां पर आप देखेंगे तो जो साम का समय लगवक धलने को है आपको बहु चीजों के लिए नजर आते हैं क्योंकि यह जहांसी का सबसे खुबसूरत कह सकते हैं खेलों और यह आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है ब्रद खेल परिसर यहनी सीनियर रेलवे इंस्टिटूट अगर आपको याद आता हो तो कई दसकों से आप इस रेलवे तो यह है वो सीनियर रेलवे इंस्टिटूट जहां आप देख रहे हैं छोटर बच्चे प्रैक्टिस के लिए अपने अविबापकों के साथ चाहते हैं यहीं हम आपको बड़ा जो ग्राउंड है अब उसकी तजबीर दिखाते हैं जहां युवा अपने भविष अपनी छ खमताओं को निखारने के लिए इन मैदानों पर आकर प्रदस्तन करते हैं ताकि भवस्में वह जो भी पार्टिस्पेट हों प्रत्युक्ता हों उनमें भाग ले सकें और यहां पर आप जो सामने देख रहे हैं गेट यह क्रिकट का मैदान बन गया है काफी बड़ा मैदान और यह एक यह बेड मिंटन का पड़ा जो मैदान हौल है वो अभी दो-चार दिन पहले इसका उधिखाटन हुआ है मैं आपको दिखाते हैं यह देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है बेड मिंटन हौल और यह पांच जून 24 को उधिखाटन हुआ दीपक कुमास सिंदा जो का हम आपको दिखा रहे हैं काफी बड़ा मैदान आपको दिखाई देगा अगर आप इसकी हर्याली देखेंगे जो वह आपको बहुत खुबसरन लगी और प्रैक्टिस के लिए यहां पर बच्चे भी आपको नजर आ जाएंगे वह भी हम आपको दिखाएंगे अब अंदर स लेकिन हम आपको यह बाहर से कुशूरत नजारा दिखा रहे हैं देखिएगा तो यह जहांसी का वो सीनियर रेलवे इंस्टिटूट है जो कई दसकों से उत्तरमद रेलवे के जहांसी डिविजन में कई सारे युवाओं को ख्यालियों को आगे बढ़ाने के लिए नाकेव प्रेक्टिस की जमीन देता है उन्हें बड़े-बड़े मालग दर्शकों के निर्देशन में तयार भी करता है आये हम आपको इस जो अंदर का बड़ा हाल है जिसमें मैदान है माप कर हें उसमें जो प्रेक्टिस कर रहे हैं बच्चे उनको दिखाते है और एक यहां पर और भी मैदान हैं वो भी दिखाते हैं जो आप देखेंगे और ये है वो आप देख जाते हैं मैदान जहां हर युगा के हाथ में गेंद बल्ला और अन सामान होंगे और पूरा जोस होगा सबसे ज़्यादा उतसा युगाओं में किर्किट को लेकर आपको देखने को मिलता है और ये किर्किट का जुनू खलाल यहां इस मैदान में आपको नज़र आएगा जहां बच्चे प्रैक्टिस के लिए अपना पसीना बहा रहे हैं और यही खिलाडी हो सकता है आंगे जाकर किसी दिन रर्जी या देश के लिए खेलें यह खिलाडी है यह वाओं का जोस है यह देखिएगा अंदर से किरकेट का ग्राउंड है वो आपको जहांसी के जो इस्टेडियम का ग्राउंड है उसी के तरह यहां पर पूरा हर्याली भरा नज़र आता है और यहां भी जो नेट पर बच्चे प्रैक्टिस करती हैं वो आपको दिखाई दे रहूंगे जो नेट लगा हुआ है कूँकि नेट पर जो खिलारी प्रैक्टिस करता है तो उसकी अलग ही बिधा नजर आती है। यह नेट है दिख सकते हैं इसमें चोटे-चोटे बच्चे हैं जो वह फिलाल समय अंदर प्रैक्टिस कर रहे हैं। और यह जो practice होती है वह coach के अंडर में होती है तो यह आपके देछ सकते हैं coach भी है जो कि बच्चों को training देते हैं उने सिखाते हैं उनके गुण बताते हैं यही गुण आंगे जाके बच्चों को महान खिलाडी बनाते हैं तो यह जहांसी के Senior Railway Institute का किशकेट का बहुत खुरसूरत मैदान है और यह इसके अंदर करना जा रहा है अब हम आपको यहां पर जो एक पार्क मना हुआ है उसके बारे में भी अगले वीडियो में दिखाएंगे लेकिन अभी आपको हमने जहांसी के जो Senior Railway Institute का अंदर का पार है पहार का नजारा है वो दिखाया वो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएए और अगली वीडियो जरूर देखिएगा जिसमें हम रेलवे इंस्टिटूट सीनियर रेलवे इंस्टिटूट के अन हिस्सों के बाहर के में जानकारी देंगे मार्केट संबाद की हाँ सी